दोस्तों आज मैं आपके लिए 5 एसे डरावने कबरिस्तान लेकर आया हूँ जो अपनी भूतिया घटनाओ के लिए दुनिया भर में काफी फैमस हैं अगर आप भूतों पर विश्वास नहीं करते तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको इन पर विश्वास हो जाएगा एक दिन एक लड़का अपने कम्प्यूटर पर गुगल स्ट्रीट की मदद से अपने घर के पास के कबरिस्तान को देख रहा था तभी उसने एक ऐसी फोटो केप्चर की जिसने सब के हो सुड़ा दिये क्योंकि कबरिस्तान के अंदर पेड़ के पीछे एक रहस्यमई लड़की मोजूद थी जिसकी उम्र जादा नहीं लग रही थी और उस फोटो को जब बढ़ा करके देखा गया तो उसके पीछे एक अजिब आकरती दिख रही थी जो सायद कोई आत्मा थी कुछ लोग उसे ग्रीम रिपर मान रहे थे जो सायद बच्ची की आत्मा को लेने आया था इस कबरिस्तान को साल 1831 में बनाया गया लेकिन 100 साल बाद इसे बंद कर दिया गया क्योंकि वहाँ पर हमेशा भूतिया घटनाए घटती रहती है यहाँ तक कि इसके पास मुझूद चर्च आग की वज़े से जलकर राग हो गया कहा जाता है कि इस कबरिस्तान में हमेशा अजीब धुआ से बने बादल कबर के उपर मंडराते रहते हैं यहाँ तक की कई बार लोगों ने यहाँ अजीब सी लाइट भी देखी गोश्ट बेबी औस्ट्रेलिया के एक फोटोग्राफर ने जब अपनी बेटी के मर जाने के बाद उसकी कबर की फोटो ली तो तस्वीर को देखकर उसके होसूड गए क्योंकि उस फोटो में एक छोटी बच्ची की आत्मा केद हो गई थी जो कबर के नजदी की बेटी हुई थी देखते देखते वो लोगों की बीच काफी फेमस हो गई जिसके बाद कुछ पेरा नॉर्मल इन्वेस्टिगेटर्स ने उस फोटो की बारिकी से जाच की जिसके बाद ये मान लिया गया कि वो घोष्ट उस कबरिस्तान में दफनाई गई किसी बच्ची का ही था गाईस अगर आप वेनम को चिटिये फाइफ में तबाई मचाते हुए देखना चाते हो तो मैंने आजी मेरे सेकिंड चैनल पर वीडियो को अपलोड कर दिया है जो सच्च में काफी सांदार वीडियो बना है पूरा वीडियो देखने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और हाँ जाने के बाद चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना सेमेट्री स्प्रीट एक दिन एक ग्रूप कबरिस्तान में कुछ रेंडम फोटोज ले रहा था तब ही उनके केमरे में एक अजीब परच्चाई केद हो गई जिसे आप भी देख सकते हो कहा जाता है कि इस कबरिस्तान में लोगों को हमेशा अजीब मैसूस होता है जैसे बेचेनी या फिर सांस लेने में परेशानी यहां तक की जमीन के नीचे से अजीब सी आवाज भी सुनाई देती है सेमेट्री घोष्ट एक दिन एक व्यक्ति नसे में कबरिस्तान से होकर गुजर रहा था तभी उसने कबर के उपर लेट कर अपनी एक फोटो खिचवा ली जब दूसरे दिन उसने कंप्यूटर में उस फोटो को देखा तो उसके और उसके परिवार के होश सुट गए क्योंकि फोटो में एक आत्मा केद हो गई थी जो उस व्यक्ति को नस्दीक से गूर रही थी दोस्तो जाने से पहले मैं आपको याद दिला दू कि मैंने आज मेरे नए चेनल पर एक सांदार वीडियो अपलोड कर दिया है उसे भूल कर भी मिस मत करना लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद प्ली सब्सक्रेब करना मत बूलना